हेलो फ्रेंट्स तरंग इस्टिटी चैनल में एक बार फिर से आप सभी का श्वागत है फ्रेंट्स आज एक न्यू कैंपस के साथ आपके सामने उपस्तितू हमारे जो भी छात्र आइटिया या डिप्लोमा पास कर चुके हैं वो अप्रेंटिस या नौकरी करना चाहते हैं उ फ्रेंट्स इस वीडियो में आपको सारा कुछ बताया जाएगा तता इसके लिए वीडियो को सुरू से अंतक देखते रहे ताकि आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो सके तो फ्रेंट्स बिना देरी के वीडियो को सुरू करते हैं हेलो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं मैं आपके लिए ITI से रिलेटेड कैमपस सेलेक्सा लेकर आता हूँ जैसा कि आप इसमें देख पा रहे होंगे यह ITI कैमपस प्लेस्मेंट है वैन्यू के बारे में बता दे जहां पर जा करके आपको अपना कैमपस कराना है वो महाबोधी प्राइवेट ITI खड़ी नवादा गया बिहार फ्रेंट्स यह बिहार वाले दोस्तों के लिए एक बहुत ही अच्छा कैमपस प्लेस्मेंट है फ्रेंट्स यह एक आटो मुवाइल सेक्टर की सबसे बड़ी और MNC कमपनी में काम करने का आप सभी लोगों को एक सुनहरा मौका मिला फ्रेंट्स मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करें और इसको फेस्बूक वाटसाप गुरूप सारे सोसल मीडिया पर इसको वाइरल कर दें फ्रेंट्स जैसा कि आप इसको देख पा रहे होगो डेट आफ कैंपस प्लेशमेंट है 22-2020 और टाइमिंग है फ्रेंट सुबह 9 बजे आपको वहाँ पर जाना है कैंपस के लिए कंपनी नेम के बारे में बात कर दूँ जो कंपनी नेम है वो इंडो आटो टेक लिम्टेड बैंगलोर की फ्रेंट्स ये कंपनी है और फ्रेंट्स एमेंसी कंपनी है मौका मच छोड़िएगा क्वालिफिकेशन के बारे में बात कर दूँ फ्रेंट्स इसमें 10 ट्वेल्थ और आईटी आई वाले चात्र भी इस कैंपस में भाग ले सकते हैं आईटी ट्रेड मेरा मौका है फ्रेंट्स इसमें एज लिमिट के काइटेरिया के बारे में बता दें फ्रेंट्स इसमें एज लिमिट का काइटेरिया दे रखा है वो 18-30 साल के युवा इस कैंपस प्लेस्मेंट में भाग ले सकते हैं आईटी आई पास आउट येर के बारे में बात कर दें इसमें 2013 से 2019 के बीच वाले सभी छातर इस campus में भाग ले सकते हैं, मैं आपको आगे लेके चलता हूँ, और मैं इसको salary के बारे में बता हूँ, इसमें आपको salary दी जाएगी, वो आपके performance के according आपको 10,000 से 18,000 के बीच में आपको salary दी जाएगी, इसमें पहले आपका interview होगा, और फिर आपका paper लिया जाएगा, और उसके अधार पर आपकी salary 10,000 से 18,000 के बीच में fix की जाएगी, इसमें आपको कौन को से document लेके जाने हैं, इसके बारे में बता दो, जो भी आपको document लेके जाने हैं वहाँ पर campus के, फ्रेंड उसकी आपको photo copy और original और photo दो या तीन जरूर लेकर के friend अपने साथ में जाएं, मैं बात करता हूँ, document required के बारे में, फ्रेंड आपको resume लेके जाना है अपना, अधार कार्ड और 10th की mark sheet, ITI की mark sheet और ITI का certificate, friend, original और photo copy लेकर के जरूर जाएं, friend, ये सभी बिहारवाशियों के लिए एक बहुती अच्छी खुसकवरी है, friend, वीडियो के last में आपको इसका proof भी दिया जागा, और friends, आपको अगर इस campus related अधिक जानकारी चाहिए, तो आप इस number पर call करके पूछ भी सकते हैं, friend, जो ये number highlight के जा रहा है, friend, ये आप सभी के आप type कर सकते हैं, तो आपको उसका solution कमेंट बॉक्स में बता दिया जाएगा, friends, वीडियो अच्छी लगी, तो इसे like करना तता subscribe करना न भूले, thank you for watching my video,